अगरतला में 39 के कलाकारों की दुनिया गुलजार हो रही है शिल्पकार और शित्रकारों को आगे बढ़ाने का सुनहरा मौका मिल रहा है जहां आर्टिस्ट अपनी बनाई पेंटिंग्स की ना सिर्फ नुमाईश करने लगा सकते हैं बल्कियों उनकी बिकरी करके मुनाफ़ा भी कमा सकते हैं खूपसूरत टेंटिंग्स अध्भुत मूर्टियों का संग्रा लकडियों पर उकेरी गई कमाल की नकाशी चांदार सिल्प कलाओं का संसार अपने हुनर और कल्पना की उड़ान के बलबूते युवा अपनी कला को धार दे रहे हैं जिने एक ऐसा मंच मिल चुका है जहां ये न सिर्फ अपनी कलाओं का प्रदर्शन कर रहे हैं बलकि अपनी जिंदगी भी सवार रहे हैं कोलकाता, मणिपुर, असम और तिरपुरा से अगरतला पहुंचे आर्टिस्ट को निखरने का मौका मिला है जहां फ्रिलांस आर्टिस्ट दिल खोल कर दिन रात एक कर रहे हैं इस आर्ट सेंटर में रखी हर कलाकृती बेहद आकरशक है यहां कलाकार अपने हुनर का जी खोल कर प्रदर्शन कर रहे हैं कोई लकडी पर शांदार स्कल्प्चर बना कर अपनी कला दिखा रहा है तो कोई गेली मिटी से निर्जीव किरदार को गढ़ने में जुटा है नॉर्थिष्ट के कोने कोने से पहुंचे कलाकारों को ऐसे ही एक मंच की तलाश बरसों से थी जिनके लिए ये ललित कला सेंटर किसी सौगात से कम नहीं जहां इन्हें इस बात की परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं कि इन्होंने कैसी चितरकारी की है या कैसी मूर्ती बनाई है बलकि इन्हें तो बस अपने हुनर को तराश ना है लास्ट अप्रिल में हम लोगों का स्टूडू ओपिनिंग हुआ तो मैं तब से काम कर दी हूँ अभी तब ललित कला सेंटर में सीखने के लिए बहुत कुछ है यहां फ्रिलांस काम करने वाले कलाकारों को अपनी कला की कीमत भी मिलती है इस प्रदर्शनी में शोकेस पेंटिंग्स और मूर्तियों की न सिर्फ सराहना की जा रही है बलके उनकी बिक्री भी हो रही है जिसका उन्हें सीधा फायदा मिलता है यहां आटिस्ट को स्टूडियो बेस्ट काम मिलता है ललित कला सेंडर हो जाने से नौर्थ इस्ट की पारंपरिक कला को नई दिशा मिल चुकी है अगर तला से देलो रिपोर्ट गुड निव्स टूडे